मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा, वो आपको सम्भोजित करूँगा खारगे जी आपने बड़ी सही बात बोली जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे उसी लेवल तक मदद की, देखिए ये चुनाओ इंडिया गटबंदन और कॉंग्रेस पार्टी सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाओ हम पीजेपी, एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब आधी जुडिशरी, इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्ताओं को, इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोडी जी ने और अमित शा जी ने कैप्चर करा, धमकाया, डराया पुरे इसके तो मैं बात करता रहता हूं आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुलके किया काफी लोगों ने छुपके किया और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊ तो मेरे mind में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला पार्टियां तोड़ी मेरे mind में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गडबंदन के पार्टनर्स से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सब्विधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की सबसे पहले हमने इंडिया गडबंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है प्रो पूर विजन प्रो प्रड़क्शन विजन हिंदुस्तान को इंडिया गडबंदन ने सार्फ दे दिया है यह जो हमारा परफॉर्म परफॉर्मन्स हुआ है इंडिया गडबंदन का परफॉर्मन्स हुआ है इसके पीछे Constitution जो Reservation पर BJP ने आकरमन किया गरीबी अदानी जी के आपने Stocks तो देखे होंगे देखें देखें उस Stocks उनके तो बड़ी Interesting बात है जनता अदानी जी को मोधी जी से directly correlate कर रही है मोधी जी की हार होती है Stock Market कहता है भया मोधी जी गए तो अदानी जी गए मतलब डाइरेक्ट relationship है corruption की relationship है और देश ने नेरेंद्र मोधी जी को साफ कह दिया है की हम आपको नहीं चाते है and this is the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to Mr. Narendra Modi I'd like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution और अन्त में मैं आपको कह दूँ की इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है किसानों ने किया है गलेतों ने किया है आदिवासियों ने किया है पिछडों ने किया है इन लोगों ने इस constitution को बचाया है इस constitution यह constitution देश की अवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया छुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस constitution का बचाया मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उनके उनसे कहना चाहता हूं कि Congress Party आपको वायदे किये थे हम वो वायदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जन गर्ना है लक्ष्मी यह हमारे वायदे हैं धन्यवाद शुक्रिया राहु जी अभी तीन-चार सवाहल सिर्फ हम लेंगे एक मिनिट एक मिनिट प्रीज एक मिनिट शान्थ हो जाएए प्रीज शान्थ हो जाएए प्रीज शान्थ हो जाएए एक मिनिट शान्थ हो जाएए एक मिनिट शान्थ हो जाएए कलिए तब्सक्स रिए खस्त। इस है तर्वीम कर्या है ट्र सक्राइब अजय जातिव पर्वारेट कर्या थे कर दो एक बड़ीध कर छ्योंड बीज्ड वेटी ऑड़ अब टूप्सिंट पर्मश्य यावियर्पत्न वट्टेश्श पर्वार्ट साहिजन जा फिज जह अब टेस्ट एंट ट्यूंट्प और We respect our alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. आने के लिए आगिया आप आएंगे. वो ही सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो. कल डिसाइड होगा. इंडिया गडबंधन की मीटिंग है. कल हमारा लाइन्स डिसाइड करेगा. बड़ी फाइन लाइन है. तो जो इंडिया गडबंधन डिसाइड करेगा उस पे हम एक्शन लेंगे. सर, खरगे साब भी आपसे पूछना चाहते थे कि यहाँ पे बीजेपी में जश्न हो रहा है. और उनके साब से एंडिये को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है. तो एंडिये सरकार बना रही है. तो यहाँ पर क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पर प्रधानमंती नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए? क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके? और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए? देखिए, अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया, जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे, और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं, उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं, वो सारे स्टैटिजीज अगर यही मैं बोलूँगा, फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे, इसलिए जाराम जी, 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 खरके साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं, जनादेश इंडिया गटबंधन के लिए क्या है विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बधाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं, उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा, दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी काफी लंबी यात्रा रही, काफी बीच में उतार चड़ावाए अब सव कहां कड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मेंडेट आया था तो पार्टी के अंदर दो राय थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें या सरकार के साथ जाए 2009 में 2009 में तो क्या बात करें 2009 में दोवारा जब आउमत मिला था तब एक राय थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें अब मैं पूछ रहा हूँ दो चीज़े दो चीज़े यह जो मेंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते या सरकार बना चाहते आप चाहते क्या है नहीं देखिए हम हम एक कोईलिशन के भाग है ठीक है कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टियां है और उनके साथ अभी हमारा डिसकॉशन नहीं हुआ है हमने उन से कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम ये जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लड़ा दिया लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करती है तेमीज से बात नहीं करती है मगर किशोरिलाल शर्मा जी जो है वो 40 साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्ती के लिए कام कर वह है और उनका अमेठी की जन्ता के साथ रिष्ट्टा है शायद BJP के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरीलाल शर्मा जी अमेठी से बहुत closely connected व्यक्ति हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको congratulate करना चाहता हूँ कि अच्छी करे वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो PA हैं स्टनों हैं ये बिल्कुल गलत है ये offensive है ये नहीं कहना चाहिए राहूल राहूल जी मैं मोहित हूँ न्यूज नेशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ देखिए UP UP की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे ज़ादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया UP के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं ने बहुत सारे states ने कमाल करके दिखाया मगर बीजित यूपी ने हिंदुस्तान की राजनेती समझ कर constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने constitution की रक्षा की है और मैं सब स्टेट्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का India गरबंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद